हेलो एवरीवन, मैं हूं नदीम आलम। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में DUVASU के जो कि मथुरा में है उसके पैरा वेटरनरी के जो भी डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं उसको लेकर के डिस्कशन किया था। आपको पूरी जानकारी उसमें मैंने दिया था और आपकी क्वेरी जो है कई बार जो है B V S C and A H को लेकर के भी है, तो उसमें नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है बीएससी ऑनर्स बायोटेक्नोलॉजी और बीएससी इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी, जो कि DUVASU के अंतर्गत ही कॉलेज ऑफ बायोटेक्नोलॉजी करवाता है। दोस्तों यहाँ पर जानेंगे Admission Process क्या है, कितनी सीट है, फीस कितनी है, पूरी कंप्लीट प्रोसेस हम जानेंगे। इसका जो फॉर्म जब आएगा तो मैं आपको जो है कम्प्लीटली जानकारी दे दूंगा। लास्ट ईयर जो फॉर्म की फ़ीस थी वो अट्ठारह सौ रुपये थी, इस बार देखते हैं क्या सेम रहती है या कुछ चेंज होकर के आएगी। देखिए दोस्तों, ये जो कोर्स होगा कॉलेज ऑफ बायोटेक्नोलॉजी जो कोर्स कराएगा ये अंडर सेल्फ फाइनेंस स्कीम के है, यानी कि यहाँ की जो फीस है वो कॉस्टली है थोड़ी, मतलब कि जो गवर्नमेंट की जो नॉर्मल फ़ीस पड़ती है वो फीस नहीं है। वो आगे हम देखेंगे कितनी फ़ीस जो है इसकी यहाँ पर पड़ने वाली है इन दोनों कोर्सेज की। हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, घबराइए मत, सबका सोल्यूशन है डाउटनट। आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको उस सवाल का फ़ोटो लेना है, क्रॉप करना है, पाँच सेकंड के अंदर अंदर video solution आपको मिल जाएगा। चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE का हो, UP, Bihar, Maharashtra, Rajasthan, MP या किसी और बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE, NEET या क्लास छः से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा Doubtnut App पर। या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे Doubtnut App पर। साथ ही अब Doubtnut App पर पढ़िए Kota की बेस्ट फैकल्टी से, GB sir, NJ sir, Akansha ma'am, Prince sir जैसे top teachers से, यानी अब पूरी पढ़ाई होगी Doubtnut App पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे Doubtnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं। आप भी जाइए और Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए। तो देखिए दोस्तों, bsc biotechnology की यहाँ पर पैंतालीस सीट है और इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी की यहाँ पर पंद्रह सीट है। आपकी एलिजिबिलिटी जो ट्वेल्थ में आपके मार्क्स होने चाहिए, अगर आप जनरल कैटेगरी यानी अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर साठ परसेंट आपके होने चाहिए। अगर आपके पास कोई रिजर्व कैटेगरी है तो पचपन परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। और subject जो है आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश भी आपके पास होनी चाहिए। एज जो है दोस्तों आपकी मिनिमम जो है वो सत्रह साल आपकी होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है पच्चीस होनी चाहिए। आप अगर रिजर्व कैटेगरी से हैं तो यहाँ पर आपको पाँच साल का जो है रिलैक्सेशन है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डोमिसाइल की कोई कंडीशन नहीं है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। कोई भी स्टेट का कैंडिडेट अगर यहाँ एडमिशन लेना चाहता है इन कोर्सेज में तो यहाँ एडमिशन ले सकता है। अब दोस्तों दूसरी बात है, ये तीन साल का कोर्स है, छः सेमेस्टर है, यानी सेमेस्टर वाइज है। सिलेक्शन की जो प्रोसेस है दोस्तों वो टेन प्लस टू के बेस पर है। आप अगर यहाँ दूसरे स्टेट से अगर बिलोंग करते हैं तो अनरिजर्व कैटेगरी में जो है आप आएंगे और यहाँ पर इन केस अगर किसी कैंडिडेट के रैंक्स या मार्क्स जो है अगर सेम होते हैं तो उसकी डेट ऑफ बर्थ को जो है यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाएगी, यानी उसकी जो रैंक होगी सिलेक्शन के लिए वो हाई होगी। और जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसका जो रिजर्वेशन है वो एज पर जो है यूपी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग होगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ तो बात हो गई है सिलेक्शन की और ये जो आपके एलिजिबिलिटी है इन सब चीज़ों की। अब दोस्तों यहाँ पर जो इनका फ़ीस का स्ट्रक्चर है वो आप देख लीजिए। जो फ़ीस स्ट्रक्चर है देखिए यहाँ सेमेस्टर वाइज फ़ीस जो है आपकी सबमिट होगी। तो ये फ़ीस जो है वन टाइम है जब आप एडमिशन वहाँ पर ले रहे होंगे। उसके बाद में जो आपकी पर सेमेस्टर जो फ़ीस पड़ने वाली है वो अड़तीस हज़ार सात सौ पचास रुपये है। ट्यूशन फीस आपकी पैंतीस हज़ार रुपये है। बाकी का जो भी मेडिकल, गेम्स, स्पोर्ट वगैरह की फ़ीस भी इसमें सब इंक्लूड है। अब दोस्तों यहाँ पर हॉस्टल वगैरह की फ़ीस भी जो है इन्होंने नीचे आकर के दे रखी है, आप यहाँ देख सकते हैं। अब एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पर जो फूड की फ़ीस है वो इंक्लूड नहीं है, यानी मेस चार्ज जो है आपका यहाँ इंक्लूड नहीं है। मेस चार्ज अलग-अलग यूनिवर्सिटी अलग-अलग स्टेट पे डिपेंड करता है। कुछ कॉलेजेस यूनिवर्सिटियाँ ऐसी होती हैं जो मेस का चार्ज जो है अपनी फ़ीस के साथ ही जो है सबमिट करवा लेते हैं, लेकिन यहाँ दे नहीं रखा है। अब वहाँ की फ़ीस लेने का क्या तरीका है मेस का, वो इसमें यहाँ मेंशन भी नहीं है। ये सब फ़ीस जो है विदाउट फूड है और सेमेस्टर वाइज आपकी फ़ीस लगने वाली है। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी। अदर स्टेट के कैंडिडेट भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। उन्होंने अपने प्रोस्पेक्टस में जो है अभी मैंने ऊपर आपको बताया था, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है डोमिसाइल का। तो अगर आप ट्वेल्थ पास हैं उन सब्जेक्टों से जो अभी हम ऊपर बात कर रहे थे इसकी एलिजिबिलिटी की, तो आप जो है यहाँ फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। जब इसका फॉर्म आएगा तो मैं आपको उसके रिगार्डिंग अपडेट कर दूंगा। अगली वीडियो जो है दोस्तों, काफ़ी बच्चे जो हैं मथुरा के वेटनरी को लेकर के कह रहे हैं, तो अगली वीडियो में मैं आपको उसके रिगार्डिंग कंप्लीट जानकारी दे दूंगा। उनकी सिलेक्शन की प्रोसेस क्या है, किस तरीके से जो है वो प्री अगर आपका क्वालिफाई हो जाए तो मेंस में जो है किन बच्चों को अलाउ करते हैं, पूरा कंप्लीट जानकारी मैं आपको वहाँ प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इसके रिगार्डिंग अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। मैं NEET से रिलेटेड, वेटरनरी से रिलेटेड, ayush और icar से रिलेटेड जानकारी दोस्तों देता रहता हूँ। अगर ऐसी ही जानकारी आपको चाहिए तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं।